कंजूस सास की रसोई। एक गांव में एक बेहद कंजूस सास रहती थी। उसका नाम सावित्री था। सावित्री को हर चीज में बचत करने की आदत थी, खासकर खाने पीने की चीजों में। वह हमेशा कोशिश करती थी कि घर के सदस्यों को जितना कम से कम हो सके उतना ही खाना दिया जाए। उसका मानना था कि जितना ज्यादा खर्च होगा उतना ही बेकार जाएगा। इस वजह से घर में हमेशा खाने पीने की तंगी बनी रहती थी। सावित्री की बहू राधा एक सीधी सादी और सुसंस्कृत लड़की थी। उसने अपने ससुराल में कदम रखते ही अपनी सास की कंजूसी के बारे में जान लिया था, लेकिन वह चाहती थी कि सास के साथ अच्छे संबंध बनाए रखे। शुरुआत में वह चुपचाप सास की बातों को मानती रही और जैसे तैसे घर का कामकाज संभालती रही। राधा को इस बात का बहुत दुख होता था कि घर में खाने का सामान हमेशा सीमित मात्रा में रहता था। जब वह सब्जी बनाती तो सास कहती, बहू इतनी सब्जी क्यों बना रही हो? कम बना लिया करो, सबको कम में गुजारा करना चाहिए। कभी कभी तो सास इतना दबाव डालती कि एक ही सब्जी कई दिनों तक चलानी पड़ती। सास का यह रवैया न सिर्फ राधा को परेशान करता था, बल्कि परिवार के बाकी सदस्यों को भी भूख से समझौता करना पड़ता था। एक दिन गांव में कुछ मेहमान आने वाले थे। राधा ने सोचा कि अब तो सास थोड़ा ज्यादा खाना बनाने की अनुमति देगी, ताकि मेहमानों का स्वागत ठीक से हो सके। उसने सास से कहा, माँ, हमारे घर कुछ मेहमान आ रहे हैं, हमें थोड़ा ज्यादा खाना बनाना चाहिए ताकि उनका अच्छे से स्वागत कर सके। सावित्री ने यह सुनते ही आंखें तरेर लीं और बोली, बहू, यह तुम्हारी बेवकूफी है। मेहमानों के लिए इतना ज्यादा खाना बनाने की क्या जरूरत है? जो है उसी में काम चला लो। अगर जरूरत पड़े तो बस उन्हें पानी पिलाओ, वही काफी है। राधा को यह सुनकर बहुत बुरा लगा, लेकिन वह चुप रही। उसने मन ही मन सोचा कि ऐसा कैसे हो सकता है, मेहमानों का स्वागत अच्छे भोजन से करना हमारी परंपरा है और सास सिर्फ पानी पिलाने की बात कर रही है। राधा के मन में बहुत से सवाल थे, लेकिन उसने सास से बहस नहीं की। वह जानती थी कि सास की कंजूसी से बहस करने का कोई फायदा नहीं होगा। वह दिन आया जब मेहमान घर पहुंचे। राधा ने अपनी ओर से जितना हो सकता था उतना अच्छा खाने का प्रबंध किया, लेकिन सास ने हमेशा की तरह कम खाने पर जोर दिया। मेहमानों ने जब देखा कि खाने का सामान बहुत ही सीमित है तो वे हैरान हो गए। उन्होंने अपनी बातें दबाकर सिर्फ थोड़ा सा खा लिया, लेकिन उनके मन में यह सवाल था कि इतनी बड़ी सास और बहू के घर में खाने का ऐसा हाल कैसे हो सकता है।
राधा को मेहमानों की असहजता देखकर और भी दुख हुआ। वह चाहती थी कि वह सास को समझा सके कि मेहमानों का सत्कार अच्छे भोजन से होता है, लेकिन सास अपनी आदतों से मजबूर थी। सावित्री की कंजूसी ने पूरे घर का माहौल खराब कर दिया था। कुछ दिनों बाद राधा ने अपने पति से इस बारे में बात की। उसने कहा, हमारे घर में जो हो रहा है वह सही नहीं है। खाने पीने की चीजों में इतनी कंजूसी क्यों हो रही है? हमें मेहमानों का सत्कार अच्छे से करना चाहिए। पति ने राधा की बात सुनी, लेकिन वह भी मां के डर से कुछ कह नहीं पाया। राधा समझ गई कि उसकी सास की आदतें कभी नहीं बदलेंगी। उसने तय किया कि वह घर के अंदर शांति बनाए रखेगी और जितना हो सके अपनी तरफ से घर की जिम्मेदारियां निभाएगी। हालांकि सावित्री की कंजूसी ने पूरे परिवार के जीवन को प्रभावित किया था, लेकिन राधा ने संयम और धैर्य से काम लिया। इस तरह कंजूस सास की रसोई में हमेशा खाने की तंगी बनी रही और राधा ने अपनी समझदारी और धैर्य से उस माहौल में भी संतुलन बनाए रखा।